हेलो my dear student, कैसे आप लोग? I hope आप लोग बढ़िया होंगे और सही से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में स्क्रीन पर जो भी formula दिख रहा है अलजेब्रा का, वो हम Prove करना सीखेंगे। I know आपको formula तो याद होगा, अगर नहीं याद होगा तो मैंने कई सारे अलजेब्रा के formula का video बताया, फिफ्टी प्लस फॉर्मूले एक video मैंने बताया, एक में थर्टी प्लस होगा, तो उस video को आप ज़रूर देखें। अगर नहीं देखें तो ओके। अगर आपको formula याद है लेकिन कैसे होता है ये, आखिर Prove कैसे होता है, ये कैसे बनता है formula, तो वो इस video में सीखने वाले हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला formula है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। हम जानते हैं कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus two A B. आखिर कैसे होता कैसे ये तो बताइए ना, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला formula हम Prove करते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है ना। ए प्लस बी का, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर यानी कि यहाँ का जो पावर टू दे रखा है ना, इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी भी संख्या, किसी भी अगर वेरिएबल नॉन वेरिएबल पावर जो दे रखा है तो उतना बार उसको गुना करना होता है। जैसे कि पाँच पे पावर दो है तो उसका मतलब ये होगा पाँच गुने में पाँच, ठीक है ना। तीन पावर दो है तो यानी कि तीन गुने में तीन, ठीक है ना। तो उसी तरह से ए प्लस बी पे पावर दो है यानी कि होल पावर दो है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ए प्लस बी को दो बार गुना करना पड़ेगा, यानी कि ए प्लस बी, ठीक है ना, और गुना ए प्लस बी, कुछ इस तरीके से, ठीक है ना। यहाँ तक समझ गए, यानी इसको दो बार लिख दिए गुना में, ठीक है ना। अब गुना करना है तो सबसे पहला जो ये ए है ना, पहले इस ए को इन दोनों में गुना करना पड़ेगा, यानी कि ए में अलग और बी में अलग, ठीक है ना। फिर बी को इन दोनों में गुना करना पड़ेगा, तो ए गुना करते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, ए कॉमन ले लेंगे और ये वाला यहाँ लिख देंगे A plus B, A plus B, ठीक है ना। फिर ये वाला प्लस यहाँ लिखेंगे, ओके, और ये वाला बी कॉमन ले लेंगे और इसको यहाँ लिख देंगे फिर ए प्लस बी। ये गुना करने के लिए मैंने आपको लिख दिया, ठीक है, ताकि गुना करने में आसानी हो। अब देखिए पहले ए को ऐसे गुना करेंगे तो ए गुना ए, ए स्क्वायर हो जाएगा, प्लस का साइन देंगे ये वाला। फिर ए को बी से गुना करेंगे तो ए बी हो जाएगा, ठीक है ना, ए बी लिख दिए, ये वाला प्लस यहाँ आ जाएगा, ओके। फिर बी को ए से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा बी ए, प्लस का साइन, ये वाला प्लस, फिर बी को बी से गुना करेंगे तो ये बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है ना। अब जो सजातीय है उसको एक जगह कर दीजिए और जो विजातीय है वो तो अलग अलग रहेगा ही। जैसे कि सबसे पहले ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस का साइन ए बी ए बी, यानी कि दोनों सजातीय है, दोनों एक ही है, तो दोनों ऐड हो जाएगा ए बी ए बी, यानी कि two A B, okay, two A B plus B square. तो ये हो गया formula ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ओके, समझ गए। चलिए नेक्स्ट जानते हैं। नेक्स्ट है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, एक और formula होता है, वो होता है ए माइनस बी का whole square plus four A B. तो ये कैसे होता है, देखिए formula क्या है सेकंड में ना, ए माइनस बी का whole square plus four A B. अगर इसको आप सॉल्व कीजिएगा ना तो लास्ट में इतना ही आएगा बच के, जो भी आएगा वो इतना ही आएगा। कैसे, यहाँ देखिए हम सॉल्व करते हैं। formula है ए माइनस बी का होल स्क्वायर plus four A B, ठीक है ना। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर formula क्या होता है, A square plus B square minus two A B plus four A B, okay. यहाँ हो जाएगा A square plus B square. अब यहाँ देखिए माइनस टू ए बी है, यहाँ प्लस फोर ए बी है, फोर ए बी यहाँ पे चार ठो है, यहाँ पे दो ठो है, तो ये घट जाएगा ना, यानी कि चार ए बी में से दो ए बी माइनस हो जाएगा, कितना बचेगा, दो A B, two A B बचेगा। तो देखिए इतना ही आया जो formula था ए प्लस बी का होल स्क्वायर का, A square plus B square plus two A B, A square plus B square plus two A B. तो इसलिए हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर formula ये भी लिख देते हैं कि ए माइनस बी का whole square plus four A B लिख देते हैं, ठीक है। चलिए तीन नंबर छोड़ दीजिए, वो कुछ इसी तरीके से लिखा हुआ है, ए माइनस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर और प्लस फोर ए बी। फोर नंबर में आ जाइए, A square plus B square equal to क्या होता है formula, ए प्लस बी का whole square minus two A B. तो ये आखिर कैसे लिखते हैं, यहाँ समझ लीजिए आप क्या लिखा है यहाँ पे, A square plus B square. तो इसमें देखिए A square plus B square दिख रहा है आपको, ठीक है ना। तो यहाँ से समझिए, मैं आपको सीधा सीधा समझा देता हूँ। formula क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का formula होता है A square plus B square plus two A B. तो हमको क्या formula निकालना है, A square plus B square का formula. तो यहाँ देखिए ये वाला टर्म हम इधर कर लें, ठीक है ना, सॉरी इधर ही रहने दें और इसको इधर कर लें, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है ना, और ये वाला टर्म इधर कर लीजिए, जो प्लस टू ए बी है ना इसको बराबर के इस साइड कर लीजिएगा, तो इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा ये पूरा, यहाँ पे प्लस में दे रखा है, जब वो बराबर के इस साइड आएगा तो ये रूल होता है ये माइनस में आ जाएगा, माइनस टू ए बी हो जाएगा, और इधर क्या बचेगा, A square plus B square. तो यही तो है formula, देखिए बन गया। यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि A plus sorry A square plus B square equal to A plus B का whole square minus two A B. Simple है, जब इसको आप सॉल्व कीजिएगा तो इतना आ जाएगा लास्ट में, ठीक है। तो L H S R S R H S दोनों इक्वल हो जाएगा। चलिए फाइव नंबर में देखते हैं। फाइव नंबर में भी यही formula है, इसका दो formula होता है, A square plus B square का, ए माइनस बी का whole square plus two A B, ये भी लिख सकते हैं। देखिए क्या होता है दूसरा formula, ए माइनस बी का whole square plus two A B, ठीक है ना। A square plus B square का एक और formula ये होता है, हम उसको Prove कर रहे हैं कैसे। देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर formula क्या होता है, A square plus B square minus two A B होता है ना, ठीक है ना, और यहाँ पे प्लस टू ए बी दे रखा है पहले से। अब यहाँ देखिए माइनस टू ए बी है, यहाँ प्लस टू ए बी, तो ये दोनों तो कैंसिल ही हो जाएगा, तो लास्ट में कितना बच जाएगा, A square plus B square. तो हो गया, L H S R H S दोनों इक्वल है। यहाँ पे फाइव नंबर में देख लीजिए ना, एल एच एस जो दे रखा है वो आर एच एस में भी पता चल गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये formula सही है, यानी कि A square plus B square equal to हम लिख सकते हैं ए माइनस बी का whole square plus two A B, ठीक है।
सिक्स नंबर में है ए माइनस बी का होल स्क्वायर का formula, तो आप जानते होंगे, नहीं जानते तो सेम जैसे मैंने ए प्लस बी का होल स्क्वायर का formula आपको बताया था प्रूव करने के लिए, सेम प्रोसेस इसमें भी है। यानी कि formula क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। जब भी पावर दो है तो इसका मतलब ये है कि इसको दो बार गुना में लिखना पड़ेगा, यानी कि ए माइनस बी और गुना ए माइनस बी। ए को अब यहाँ पे ए कॉमन ले लिया मैंने, तो यहाँ हो जाएगा A minus B minus B, यहाँ पे ये ए माइनस बी। अब यहाँ गुना करेंगे तो ए को ए से गुना करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा माइनस ए गुना B A B minus B Guna A B A minus into minus plus B square. Okay, यहाँ तो हो जाएगा A square minus A B minus A B यानी कि माइनस टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। तो यही तो formula है, A square plus B square minus two A B. ये formula है ए माइनस बी का होल स्क्वायर का। सिंपल जो formula ए प्लस बी का होल स्क्वायर का होता है, क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो वही formula आप यहाँ भी याद रखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर का, सिर्फ आप माइनस कर दीजिए, माइनस टू ए बी कर दीजिए, वहाँ पे plus two A B. Okay, चलिए आगे formula सीखते हैं। नेक्स्ट जानते हैं। नेक्स्ट जो है आ, कितना नंबर में, सात नंबर में वही formula ए माइनस बी का होल स्क्वायर का formula होता है ए प्लस बी का whole square minus four A B. A A minus B का होल स्क्वायर formula एक और होता है ए प्लस बी का whole square minus four A B. आप जब इसको Prove कर लीजिएगा ना तो इतना ही आएगा, ठीक है। आठ नंबर में A square minus B square equal to लिख सकते हैं A plus B into A minus B. जब आप ए प्लस बी और गुना कीजिएगा ए माइनस बी तो आपको इतना ही बचेगा लास्ट में, A square minus B square. गुना करके देख लेते हैं, ए को सॉरी यहाँ पे हम ए कॉमन ले लिए तो ये हो जाएगा ए माइनस बी और यहाँ पे प्लस का साइन है बी तो बी लिखेंगे, फिर ये ए माइनस बी यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। ए को ऐसे गुना करेंगे तो A square minus A B plus का साइन यहाँ हो जाएगा B into A B A हो जाएगा और यहाँ plus into minus minus B square. तो यहाँ देखिए, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे A square minus A B plus B S B A minus B square, तो ये दोनों तो सेम है, लेकिन है क्या, एक प्लस में एक माइनस में, एक प्लस में एक माइनस में, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब यही बचा है ना, सिर्फ यही बचा A square minus B square, तो यही तो था एल एच एस में, है ना। देखिए ए स्क्वायर ए स्क्वायर किधर गया यार, हाँ A square minus B square, ठीक है ना, यानी कि A plus B into A minus B. इसको हम प्रूव किया एल एच एस तो एल एच एस मिल गया, ठीक है। नौ नंबर में ए प्लस बी का होल क्यूब, तो इसका formula होता है A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube, ठीक है ना। एक और formula होता है इसका A cube plus B cube plus three A into B three A B into A plus B, okay. चलिए अब अगला formula Prove करते हैं। नौ नंबर में formula है ए प्लस बी का होल क्यूब, तो इसको कैसे Prove करेंगे, सिंपल है। ए प्लस बी का होल क्यूब यानी कि ए प्लस बी गुना ए प्लस बी, जितना पावर उतना बार लिखना पड़ता है गुना में, ठीक है ना। A plus B, A plus B into A plus B. अब इन दोनों गुना करेंगे यानी कि A plus B into A plus B, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, ठीक है ना। और ये ए प्लस बी वहाँ किया अभी ए प्लस बी। अब मैंने यहाँ पे ए कॉमन ले लिया और ये वाला पूरा लिख देंगे अब यहाँ पे A square plus B square plus two A B, ठीक है ना। उसके बाद प्लस का साइन देंगे, फिर बी कॉमन ले लेंगे ये, और फिर ये हम ये पूरा लिख देंगे A square plus B square plus two A B, okay. अब देखिए ए को ए स्क्वायर से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा ए क्यूब, ए यहाँ हो जाएगा ए बी स्क्वायर, ए इसमें इसमें गुना करेंगे, फिर इसको यहाँ गुना करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस टू, यहाँ पे ए है यहाँ भी है, तो ये ए स्क्वायर बी सिंगल है, ठीक है ना, प्लस बी ए स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, प्लस बी क्यू हो जाएगा, plus two A B square हो जाएगा। अब ये, ये हम यहाँ पे देते हैं A cube plus B cube, plus का साइन होगा। अब ए बी स्क्वायर है और यहाँ पे टू ए बी स्क्वायर है, तो two A B square plus A B square कितना हो जाएगा सब मिला के, ये हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर, ठीक है ना, plus two A square B और बी ए स्क्वायर, ये भी हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बी, बस हो गया। यानी कि हो जाएगा A cube plus B cube plus three A B square plus three A square B. इसको हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, A cube plus B cube plus three A B common ले लेंगे तो यहाँ हो जाएगा कितना, यहाँ हो जाएगा ए, ठीक है ना, और यहाँ हो जाएगा प्लस में बी यहाँ पे, ठीक है ना। तो हो तो गया, यही तो Prove करना था मैंने, A cube plus B cube plus three A B into A plus B, यही formula होता है। देख लीजिए नौ नंबर में A cube plus B cube दस में है, A cube plus B cube plus three A B into A plus B.
और नौ नंबर पे जो लिखा है वो यहाँ पे है ऊपर में, तो ये नौ नंबर का हो गया, ये दस नंबर का हो गया। तो दो तरीके से हम लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल क्यूब। तो कैसा लगा वीडियो, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करें। और दस से आगे हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है।